हेलो फ्रेंड्स आपका सौगत है हमारी चैनल पे दोस्तो आज हम आपको रात को सोते समय सिर और पैर किस दिशा में रखकर सोने चाहिए इसके बारे में कुछ महत्पून बातें बदाएंगे आम लोगों में धारना है कि शरीर के ठके होने पर किसी भी दिशा में हम सरिया पैर रखकर सो जाएं तो हमें नीन तो आ ही जाती है यहां तक की नीन जब आती है तो बिस्तर अच्छा या बुरसा नहीं देखता इसलिए किसी भी प्रकार सोना पड़े या हमारा प्लंग किस दिशा में पड़ा है तो उसी इसाब से हमें सो जाना चाहिए जबकि दोस्तो वास्तिक्ता ये है कि सोते समय सेरिया पैर किस दिशा में रखे ये हमें पता होना चाहिए हमारे रिशी मुनियों ने इसके समंद में दर्म घंथो में वरन भी किया है ताकि उसका पालन करके हम स्वस्थ और सुखी रह सकते हैं ये नियम आज भी विज्ञानिक कसोटी पर खरे साबित हो रहे हैं दोस्तो सोते समय सेर सदेव पूर दिशा में रखे पश्चिम दिशा में कभी भी सर रखकर ना सोई आप ध्यान से सुनिएगा सोते समय आपका सर सदेव पूर दिशा में होना चाहिए पश्चिम दिशा में कभी भी सर रख कर ना सोएं और अगर हो सके तो रात को सोने से पहले हात मूँ अवश्य दो कर सोएं इससे दोस्तों आपको नीन अच्छी आएगी और आप हमेशा सबस्त रहेंगे आपको हमारे वीडियो कैसा लगा प्लीज नीचे कमेंट करें हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और इस वीडियो को जाद से ज़्यादा शेयर करें धन्यवाद